यह टाटा की जो हमारे की विंगर नाइन सीटर है अभी है कलर आप इसका देख लिए हो काफी मस्कलोर सा लग रहा है और जो फॉंट का डिजाइन आ फॉंट में देखिए हमारे को यह क्रूम है ना पिल्कुल पूरी बड़ी सारी इसकी लैन दिया और सिंपल हाई लोजन अच्छत है वह आपको दिखा देता हो जो कैबिन सा हमारे को अलग से दिख रहा है और यह रहेंगे आउट साइड के हमारे मिरर यहां पर नो हमारे जो इसके अंदर सीट कपैस्टी ना लिखा हुआ है नो पलस डी और बाइस सो लीटर का हमारे इसका इंजन मिल जाएगा यहां पर हमारे इसके फंट के जो ब्रेक हैं डिस के अंदर बैक के ब्रेक है और ड्रम के अंदर मिल जाएंगे जो टायर साइज है ना हमारा वह आपको यहां पर पंद्रा इंची टायर साइज मिल जाता है काफी बड़ा यह स्पेस भी काफी मिल जाएगा ग्राम स्पेस ज मिल जाएगा बड़े-बड़े सारे गिलास मिल जाएंगे जो और यह अंदर का जो इसका विव है ना जो इसकी सीटे हैं हमारे को यहां पर लगजरी सीटे मिल जाती हैं जो ट्रैवलर वैसे होते हैं ना उसकी तरह ही अ यह रहेगे वारी बैकी प्रोफाइल पीछे से इसको ओपन हम यहां से भी कर शकते और आगे से भी जाएंगे और ऊपर हमारे जो लाइट है वह दी गयी है यह यहां पर में भी कैमरा होगा वो उपर की तरफ जो दिया हुआ है पीछे हैंडल, यहां पर विंगर की बैजिंग है, यहां पर विंगर की बैजिंग है, पीछे हमारे पार्किंग सेंसर मिल जाएंगे, च्यार इसके अंदर और बैक लाइट मिल जाएगी, हमारे को कुछ डिजाइन के अंदर मिलेगी, यहां पर सिंपल जैसे हमारा उसकी थार सब्सक्राइब के अंदर आता ना ऐसा कुछ यह हूक इसका दिया हुआ है टाटा की आपको यहां पर बैजिंग मिल जाएगी यह पीछे आपको तीन सीटे मिल जाएगी और यहां पर सीटों के ऊपर आपको एलचीडी बड़ी-बड़ी सारी मिल जाएगी उसके अंदर आप अपना परसनल कुछ भी चला सकते हैं आपको इंटरनेट की स्विजाइस के अंदर मिल रही है अब यह जो डिस्पले हमारी चली हुई है और उपर की जो लाइट आपको मूर लाइट वगरा मिल जाएगी सब्सक्राइब करेंगे यहां पर यहां पर यह फूट स्टैप मिल जाता है नीचे काफी बड़ा सारा आउट साइड मिर रहेंगे और यह रहेगा हमारा ड्रैवर का जो केबिन है वो हाफी बड़ा सारा एक केबिन मिल जाता है हमारे साइड में हमारे ट्रान इंडिकेटर है रहेंगे काफी लग्जरी गाडियों में से यह हमारे एक आते हैं विंगर काफी मस्त है यह जल्दी ही आपको इंडिया की जड़कों पर दोड़ती हुई मिलेगी टाटा विंगर है अभी यह यह रहेगा हमारे गाड़ी बिल्कुल लोक है न अभी टीकेर बाबाई